बिहार के इस लोकसभा सीट पर पिछले चुनाव में JDU ने राजद सांसद को था हराया। जानिए बांका लोकसभा सीट का राजनीतिक समीकरण। बिहार के 40 लोकसभा सीटों में बांका सीट का अपना एक खास स्थान है। साल उन्नीस सौ बावन में जब देश में पहला लोकसभा चुनाव हुआ था तो उस दौरान इस सीट का अस्तित्व नहीं हुआ करता था, लेकिन इसके बाद साल उन्नीस में ये लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के रूप में गठित किया गया और इस लोकसभा क्षेत्र में छह विधानसभा की सीटें आती है। इसमें धौरैया, बेलहर, बांका, अमरपुर, कटोरिया और सुल्तानगंज शामिल है। मालूम हो कि साल उन्नीस सौ इक्यानवे में बांका एक जिला के रूप में गठित हुआ और इससे पहले ये भागलपुर जिले का हिस्सा हुआ करता था। बांका का क्षेत्र झारखंड की सीमा से जुड़ता है। यहाँ वन है और यहाँ कई जंगली हंस, बत्तख, चील आदि जैसे पक्षी मिलते हैं। कहा जाता है कि बांका के असौता गांव को महारानी चंद्र ज्योति ने बसाया था। इस जगह पर कई किले के अवशेष भी देखने को मिलते हैं। इन किलों को महारानी के द्वारा बनवाया गया। यहाँ का ज्येष्ठ गौरनाथ शिव मंदिर कई सालों से लोगों के आस्था का केंद्र है। यहाँ पर ही प्रसिद्ध मंदार पर्वत स्थित है। इसे पापहरणी भी कहते हैं। पापहरणी के बीच में भगवान विष्णु और लक्ष्मी का मंदिर है। बांका भागलपुर के पास बसा हुआ शहर है। यहाँ पहुँचने के लिए बस और ट्रेन का प्रयोग किया जा सकता है। यहाँ से कई ट्रेन होकर गुजरती है। साल 2024 में बांका का विकास कार्य जारी। बांका जिले में कई सरकारी योजनाओं पर कार्य किया जा रहा है। यहाँ करोड़ की लागत से प्रखंड क्षेत्र में सात महत्वपूर्ण सड़कों को प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है और उसके बाद जल्द ही यहाँ सड़कों का निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा। प्रशासन की ओर से कई सड़क योजनाओं की स्वीकृति प्रदान कर दी गई है और उसके बाद यहाँ के लोगों को इसका लाभ पहुंचेगा। इसमें जगनकित्ता सादपुर से रणगांव पसाना तक धौरैया नवादा मुख्य मार्ग से बलियास मिल्की होते हुए बीरलपुर धौरैया चौक से घसिया रंका से लेकर लवकी टकर मध्य विद्यालय पैर से पासवान टोला पैर तक, सरकारी गोड़ा से जोगडिघा ऊपरी मंडल टोला की सड़क शामिल है। इन इलाकों में सड़क निर्माण को लेकर प्रशासनिक स्वीकृति मिल गई है। अब तक किसका रहा इस क्षेत्र पर दबदबा? हर साल लोकसभा चुनाव में बांका का लोकसभा सीट चर्चा में बना रहता है। कई बड़े नेताओं ने इस सीट से चुनाव लड़ा है। इसमें बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रशेखर सिंह भी शामिल है। साल 2019 में इस सीट पर जनता दल यूनाइटेड के नेता गिरिधारी यादव ने जीत हासिल की थी। इन्होंने राष्ट्रीय जनता दल की जयप्रकाश नारायण यादव को मात दी थी। मालूम हो कि चुनाव में गिरिधारी यादव को चार लाख सतहत्तर हजार सात सौ अट्ठासी वोट मिले थे, जबकि राजद के जयप्रकाश यादव ने दो लाख सतहत्तर हजार दो सौ छप्पन वोट हासिल किया था। वहीं तीसरे नंबर पर निर्दलीय प्रत्याशी पुतुल कुमारी थी। इन्हें एक लाख तीन हजार सात सौ उनतीस वोट मिले थे। आपको बता दें कि इस लोकसभा सीट को समाजवादियों का गढ़ माना जाता है। चंद्रशेखर सिंह, जॉर्ज फर्नांडिस मधु लिमये और दिग्विजय सिंह ने भी यहां से चुनाव लड़ा था। साल 2014 में मोदी लहर के बावजूद यहां भाजपा की जीत नहीं हुई थी। वहीं साल 2019 में एनडीए के उम्मीदवार गिरिधारी यादव ने JDU के टिकट पर यहां से जीत हासिल की थी। उन्होंने RJD के प्रत्याशी को भारी मतों से पराजित किया था। RJD के जयप्रकाश नारायण यहां से सांसद हुआ करते थे और उनकी सीट यहां से चली गई थी। साल 2024 के चुनाव पर टिकी सभी की नजर। साल 2024 के चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने तैयारियां तेज कर दी है। बांका सीट को यादव बहुमूल्य इलाका माना जाता है और उसके अलावा यहाँ स्वर्ण महादलित, मुस्लिम और अति पिछड़ा वोटर भी अहम फैक्टर्स माने जाते हैं। राजनीतिक दल जातिगत समीकरण को देखते हुए चुनाव की रणनीति तय करती है। बताया जाता है कि यहाँ करीब तीन लाख वोटर्स यादव समाज से आते हैं। उसके अलावा स्वर्ण वोटर्स भी किसी भी पार्टी की जीत और हार के लिए अहम योगदान रखते हैं। मुस्लिम मतदाताओं की संख्या करीब दो लाख है। गठबंधन का स्वरूप बदलने के साथ ही यहाँ किस पार्टी की जीत होगी, ये कहना फिलहाल मुश्किल नजर आ रहा है। एनडीए और महागठबंधन के प्रत्याशियों पर सबकी नजर होगी। वहीं वाम दल भी इस सीट पर अपनी दावेदारी ठोक सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। अब जाते जाते हम आपके लिए एक सवाल छोड़कर जाते हैं। आपके अनुसार साल 2024 के चुनाव में बांका सीट पर एनडीए या फिर महागठबंधन में कौन सी पार्टी जीत दर्ज करेगी? आप अपना जवाब कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।